नमस्कार मित्रों, EDUCATION NIKETAN के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। मुझे पता है कि आप लोग चौंसठवें बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम की प्रतीक्षा बहुत बेसब्री से कर रहे हो। पिछले वीडियो में मैंने आपको सूचित किया था कि चौंसठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम फरवरी के द्वितीय सप्ताह में जारी किया जाएगा। अब सूत्रों से खबर आ रही है कि आयोग ने जो औपचारिक उत्तर कुंजी जारी की थी उसमें से कुल उसे 30 प्रश्नों पर आपत्तियाँ प्राप्त हुई थीं, जिसका निष्पादन आयोग की विशेषज्ञ टीम ने कर लिया है। तथा सूत्रों की बात को सत्य माना जाए तो कुछ प्रश्नों के उत्तर जो है चेंज हुए हैं, वो इस प्रकार हैं। उसमें से डी सीरीज का क्वेश्चन नंबर 15 चेंज किया गया है। फरवरी 2018 में जारी भारत में वनों की स्थिति, स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत का कितना प्रतिशत भाग वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो उसमें आयोग ने पहले डी ऑप्शन दिया था, मतलब चौबीस दशमलव चार जीरो। अब इसका उत्तर चेंज करके ई कर दिया है। उसके बाद इसी सीरीज का क्वेश्चन नंबर 93 है। 93 में ये चीज़ पूछा गया था, आपको पढ़ के मैं बता रहा हूँ। इसमें दिया है निम्न में से कौन सा एक 20वीं शताब्दी के 60वें दशक के अंतिम दौर की हरित क्रांति की प्रकृति का सबसे उचित वर्णन करता है। तो इसमें आयोग ने पहले आंसर डी दिया था, यानी बीज उर्वरक जल तकनीक। आपत्तियां भेजने के बाद आयोग ने इसका आंसर चेंज करके ई कर दिया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने बोला था कि इसका ऑप्शन सी भी सही है, जिसमें दिया है उच्च उपज किस्म कार्यक्रम, तो इसका आयोग ने उत्तर चेंज करके ई किया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है इसी क्रम में क्वेश्चन नंबर 104, इसी सीरीज का, डी सीरीज का ही, कि नील विद्रोह किसके बारे में था। तो पहले आयोग ने इसका ऑप्शन सी दिया था, रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे, पर उनसे एक अमान्य मूल्य पर जबरदस्ती करवाई जा रही थी। लेकिन लोगों ने आपत्तियां भेजा कि इसमें ऑप्शन ए भी यही चीज़ कह रहा है, लगभग सिमिलर चीज़, जिसमें ये दिया है कि ए ऑप्शन में रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे पर ज़बरदस्ती करवाई जा रही थी। तो मतलब लोगों का कहना है कि इसमें ए और सी दोनों सही हैं, यानी कि ई ऑप्शन सही है। तो आयोग ने इसका आंसर चेंज करके ई दे दिया है। उसके बाद इसी क्रम में अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 105, 1875 के दक्कन दंगों का तात्कालिक कारण था। तो आयोग ने इसका ऑप्शन ए दिया था, जिसमें दिया है अकाल की छाया। लेकिन लोगों ने आपत्तियां जब दर्ज कराई तो इसका आंसर चेंज करके आयोग ने ई ऑप्शन कर दिया है।
तो मित्रों, यही सब क्वेश्चन हैं जिनके आंसर चेंज हुए हैं। और तो इसी के अनुसार आप लोग जो है एक बार फिर से अपने को देख लीजिए, अपने आपने क्या आंसर मारा था। और मैं आज भी वहीं पे कायम हूँ कि इसका कटाफ कितना जाएगा। आप लोग बहुत सारे वीडियो देखेंगे हों, देखे भी होंगे, तो इसमें बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग मुख्य परीक्षा में लग जाइए। अगर 92 प्लस हैं तो इसमें कोई दिक्कत मुझे नहीं लग रही है कि इससे ज़्यादा जो है जाएगा कट ऑफ। और अगर आप लोग इस चैनल के माध्यम से बहुत और और सभी जानकारी चाहते हैं तो हमने तिरसठवीं बीपीएससी जो मुख्य परीक्षा हुई थी उसका, उसके क्वेश्चन के एनालिसिस हमने उसके वीडियो जो है अपलोड किए हैं इस चैनल पर। और चौंसठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा के भी कुछ क्वेश्चन अपलोड किए गए हैं मेंस के, तो आप वहां से जाकर आपको अगर मदद चाहिए तो आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। आप ढेर सारी चीज़ें वहां से आपको सीखने को मिल सकती हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो आपने हमारा वीडियो देखा और अगर देखने के बाद अच्छा लगे तो शेयर भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, कमेंट भी कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।